जादोई कंबल एक छोटे से गाव में एक वृद महात्मा रहते थे, वह एक कंबल लपेटे हुए और अंजनी वाज यंत्र बजाते हुए फूरे गाव में घुमते रहते थे लोगों का भी उनके प्रती काफी प्रेम सौभाव था, उनकी खास आदत यह थे कि जब भी कोई ब्यक्ति उन्हें अपना दुख दर्द बताता तो वह उस ब्यक्ति का दुख दर्द दूर कर देते थे एक दिन किसी पास के गाव से एक विद्दिवान पूरुस उनके गाव में आता है, उस समय महात्मा गाव के एक ब्यक्ति के पास उसके दुख दर्द को पूछ रहे थे, उस ब्यक्ति ने बताये कि उसके पेट में बहुत तेज दर्द हो रहा है वह एक कदम भी नहीं चल सकता, इसलिए वह किसी डॉक्टर के पास नहीं गया, किर्पया आप ही कुछ कीजिए, आदमी की दर्द भरी आवास सुनकर महात्मा जी ने कहा, यहां लेट जाओ, वह आदमी तुरंत वहीं लेट जाता है, फिर महात्मा जी अपने उस कंबल को उ हो जाता है, और कहता है कि महात्मा जी मेरा पेट दर्द बिलकुर गायब हो गया, अब मैं बिलकुर ठीक हूँ, और वह महात्मा जी को धनिवाद देता है, उनके स्यमतकार को देकर पासी खरे दो और ब्यक्ति कहते हैं कि महात्मा जी आपने इस ब्यक्ति के दर्द गायब क कर दिया किर्पिया आब इसके घर खाना खाकर ही जाएं ऐसा सुनकर महात्मा जी कहते हैं कि अगर तुम इतने प्यार से बोल ही रहे हो तो चलो ठीक है महात्मा जी उस ब्यक्ति के घर जाते हैं और भोजन ग्रहन करते हैं भोजन करने के बाद वह वापस अपनी कुटिया पर आते हैं यह सब चमतकार होते हुए वहाँ एक विद्देवान पेर के पीछे खरे होकर देख रहा था कुछ समय के लिए तो वह दंग रहे गया कि यह सब कैसे हो सकता है उसने महात्मा जी का पीछा करना सुरू किया अगली सुबह महात्मा जी फिर कंबल ओड कर और अंजनी बजाते हुए गाउं की फेरी करने के लिए निकले वे खेतों पर टहली रहते कि एक आदमी उनके पास आया और कहने लगा महात्मा जी पिछले तीन सालों से मैं अपने खेतों में अच्छी फसल नहीं उगा पाड़ा हूँ काफी मेहनत करता हूँ लेकिन फसल अच्छी पै रोसा है या नहीं फिर महात्मा जी उसने रास बैक्ती की ओर देखते हैं और कहते हैं चलो ठीक है फिर महात्मा अपने उस कंबल को लेते हैं और खेत की मेटी पर हलके से घुमाते हैं और वापस उस बैक्ती के पास आकर कहते हैं अब अपनी अच्छी फसल के लिए खूब म पहनत करना इतने में एक दूसरा बैक्ति आता है और कहता है महात्मा जी जब से आपने अपने इस जादूई कंबल को मेरे खेत की मिटी पर फेरा है तब से मेरी फसल चोगनी बढ़ चुकी है और अब मैं खुसी-खुसी से अपना और अपने परिवार का गोजारा कर पा रहा हूँ मेरी तरफ से आपके लिए एक छोटी सी भेट वह बैक्ति खुल और सबजियों से भड़ी टोकडी को महात्मा जी को भेट करता है महात्मा जी उस भेट को स्विकार करते हैं और अपनी कुटिया की तरफ निकल जाते हैं आज हुई सभी घटनाओं को वह विद्वान उसके पेर के पीछे खरे होकर देख रहा था और सुन रहा था अब वो समझ गया कि महात्मा के पास एक जादूई कंबल है वह सोचता है कि अगर वह कंबल उसके पास आ जाय तो वह अपने मान समाल और संपति में वृधी कर सकता है वह दुबारा से महात्मा जी का पीछा कर और उनकी कुटिया तक पहुच जाता है अगली सूबा महात्मा जी नहाने का विचार बनाते हैं और पासी जंगल में बह रही नदी में अशनान करने के लिए जाते हैं वह विद्वान भी उनके पीछे-पीछे जाता है जब महात्मा जी अपने उस जादूई कंबल को अपने शरीर से उतार के पेर के एक छोटी सी टहनी पर डालते हैं और नहाने के लिए जाने लगते हैं तो वह वेद्दिवान तुरंत उस जादूई कंबल के पास आता है और उसे उतारने की कोशिस करता है लेकिन वह जादूई कंबल पत्थर की तरह बैवार करता है वह महात्मा को वापस आते हुए देखकर वह विद्दिवान बीना कंबल लिये ही चला जाता है महात्मा जी आते हैं और उस कंबल को उतार कर अपने सरीर पर लपेट लेते हैं कुछ समय बाद वो उस कंबल को धूप में सुखाने के लिए डाल देते हैं ताकि की दुबाड़ा ड दालने के बाद थोरा सरीर को गर्माहट मिल सके यह देखकर विद्दिवान को फिर से एक मौका मिल गया उस कंबल को लेने के लिए वह तुरंद कंबल के पास जाता है और उसे उतारने की कोसिस करता है लेकिन तेज हवा के चलते वह कंबल उपर की ओर ओडने लगता है जिस इतने में दोबारा महात्मा जी वापस आते हैं महात्मा जी को वापस आते हुए देखकर वह विर्देवान फिर से पेर के पीछे शिप जाता है इस बार विर्देवान पूरी तयारी करता है महात्मा जी उनका जादूई कंबल छीनने के लिए वो महात्मा जी की कुटिया में जाता है और उन्हें अपने घर भोजन के लिए आमंत्रित करता है दरसल यह उसका एक सोचा समझा प्लान था जिससे वो महात्मा जी के उस कंबल को छीन सके महात्मा जी उसके आमंतरण को स्विकार करते हैं और अगले दिन उसकी कुटिया में परवेश करते हैं जैसे महात्मा जिसकी कुटिया में घुशते हैं वह विद्दिवान अपने असली रूप में आ जाता है। वह बड़ी ही अभद्रता दिखाते हुए महात्मा से कहता है आप अपने इस जादूई कंबल को मुझे दे दो। यह सुनकर महात्मा जी अशर चकित हो जाते हैं और पूछते हैं आखिर तुमें यह कंबल क्यों चाहिए। इस पर विद्दिवान कहता है कि यह एक जादूई कंबल है जिससे कि मैं अपने हर विगरे हुए काम को सुधार सकता हूँ और धेर सारा धन कमा सकता हूँ। विद्दिवान के ऐसे विचार सुनकर महात्मा जी काफ दिया और वहां से अपनी कुटिया के लिए रावाना हो गया। अगले दिन विद्दिवान उसी गाह में उस जादूई कंबल को लपेटी हुए और अंजनी बजाते हुए निकलता है। लोग उसे देखकर हसते हैं कि यह देखो पागल आ गया है। इतनी गर्मी में भी कंबल लपेटे हुए है। लोगों की ऐसी बाते सुनकर वह हैरान रह जाता है लेकिन फिर आगे बढ़ने लगता है। आगे एक ब्यक्ति खाली टोकडी लिये हुए आ रहा होता है। विद्दिवान उसे रोपता है और कहता है कि मैं तुम्हारी खाली टोकडी को फल और जंदोंगा। ऐसा सुनकर वह ब्यक्ति हसता है और विद्दिवान को पागल कहने लगता है। विद्दिवान अपने उस कंबल को इस टोकडी पर फेरता है, में लेकिन उस टोकडी फिर भी खाली ही रहती हैं। ऐसा देख कर विद्दिवान आशर चकित हो जाता है और सोच उसने लगता है कि आकिरिया टोकरी फॉल और सबजियों से क्यों ने भड़ी, क्या ये कंबल जादू नहीं दिखा रहा है। लेकिन फैरों का दर्द खत्म नहीं होता। ये सब देखकर विद्देवान समझ जाता है कि ये कोई जादूई कंबल नहीं है। विद्देवान का मन साफ हो तो उसकी कही हुई बाते और उसका हर किया हुआ काम सही ही साबित होता है। ये सब सुनकर विद्देवान अपनी गलती को मानता है और उनसे इस गलती की छमा भी मानता है। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल को सब्क्राइब कर लेके आप हमारे वीडियो को देख सके। ये कहानी कैसी लगी फ्लीज कॉमेंट करके जरूर बताएं।